कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर झारखंड स्वास्थ्य विभाग गंभीर है। इसके जोखिम कोविड 19 प्रोटोकॉल का अनुपालन करना होगा। स्वास्थ्य विभाग भारत सरकार और झारखंड सरकार के बीच लगातार इसे लेकर पत्राचार हो रहा है। आने वाले समय में किसी भी सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात की स्थिति से निपटने के लिए बुनियादी ढांचे की मजबूती पर भी जोर दिया जा रहा है। ओडिशा के राज्यपाल ने आदिवासी बहुल मलकानगिरी जिले का बुधवार को दौरा किया। इस दौरान उन्होंने ग्रामीणों, माथिली मेडिकल कॉलेज के मरीजों, महिलाओं और विद्यार्थियों से बातचीत की। कार्यक्रम में एक छात्रा कविता खरा ने अपनी पढ़ाई के लिए राज्यपाल से मदद मांगी तो राज्यपाल ने एक लाख रुपए दान करते हुए कहा कि इस पैसे से किताबें खरीदकर पढ़ाई करो। देश के कई अन्य हिस्सों के साथ ओडिशा भी ठंड की चादर में लिपटा हुआ है। चौदह शहरों में रात का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस या उससे कम दर्ज किया गया। राज्य में इस साल का न्यूनतम तापमान कंधमाल जिले के जी उदयगिरी में पिछली रात पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। कोहरे की वजह से सुबह नौ बजे तक धूप नहीं निकल रही है। ओडिशा के नुआपाड़ा जिला में आतंक मचाने वाला आदमखोर तेंदुआ अब संबलपुर चिड़ियाघर में शांत स्वभाव का हो गया है। उस पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। बीते चार नवंबर की आधी रात नुआपाड़ा वन विभाग की टीम ने उसे पकड़कर संबलपुर भेजा था। सीसीटीवी कैमरों से उसकी गतिविधि पर कड़ी नजर रखी जा रही है। आगे उसके व्यवहार को देखते हुए निर्णय लिया जाएगा। ओडिशा के कटक में एक युवती बिटकॉइन में निवेश कर करीब सात लाख रुपए गंवा बैठी। इसे लेकर साइबर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई है। फिलहाल साइबर पुलिस मामला दर्ज कर आरोपियों की कुंडली खंगालने में जुटी है। बताया जा रहा है कि युवती झारसुगुड़ा की रहने वाली है और कटक में प्राइवेट कंपनी में नौकरी करती है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी कुछ दिन पहले पीएम मोदी के लिए जेबकतरा शब्द का इस्तेमाल किया था। बीजेपी ने इसे लेकर चुनाव आयोग को शिकायत भेजी थी। पीएम को लेकर राहुल गांधी ने यह अपमानित शब्द 22 नवंबर को उनके खिलाफ दिए गए भाषण में इस्तेमाल किया था। दिल्ली उच्च न्यायालय ने भारत निर्वाचन आयोग को आठ सप्ताह के भीतर मामले पर निर्णय लेने का निर्देश दिया। भाजपा नेता किरण सिंह देव को छत्तीसगढ़ की भाजपा इकाई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। विज्ञप्ति में कहा गया है कि भाजपा अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने किरण सिंह देव को भाजपा छत्तीसगढ़ का प्रदेशाध्यक्ष नियुक्त किया है। यह नियुक्ति तत्काल प्रभाव से लागू होगी। जगदलपुर से कांग्रेस प्रत्याशी जतिन जायसवाल को चुनावी शिकस्तें देकर किरण सिंह देव विधानसभा पहुंचे हैं। भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष पद से बृजभूषण शरण सिंह को हटाए जाने के बाद से खाली चल रही कुर्सी को अब नया अध्यक्ष मिल गया है। भारतीय कुश्ती महासंघ के चुनाव के बाद बृजभूषण के करीबी संजय सिंह नए अध्यक्ष चुने गए हैं। उन्होंने अनीता श्योराण को मुकाबले में कड़ी टक्कर देते हुए शिकस्त दी है। वहीं देवेंद्र कादियान संघ के वरिष्ठ उपाध्यक्ष चुने गए हैं। विपक्षी सांसदों ने आज अपने निलंबन के खिलाफ संसद के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। सांसदों ने कहा कि भाजपा संसद को विपक्ष मुक्त चाहती है और इसी कारण सांसद निलंबित किए गए हैं।
पार्लियामेंट के दोनों सदनों से सांसदों का निलंबन जारी है। वर्तमान में चल रहे शीतकालीन सत्र के दौरान लोकसभा और राज्यसभा से कुल मिलाकर 143 सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। इस कार्रवाई को लेकर एनसीपी नेता और सांसद सुप्रिया सुले ने गुरुवार को भाजपा के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार पर कड़ा प्रहार किया। उन्होंने कहा कि विपक्षी सांसदों का थोक में निलंबन करना लोकतंत्र की हत्या है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी कुछ दिन पहले पीएम मोदी के लिए जेबकतरा शब्द का इस्तेमाल किया था। बीजेपी ने इसे लेकर चुनाव आयोग को शिकायत भेजी थी। पीएम को लेकर राहुल गांधी ने यह अपमानित शब्द 22 नवंबर को उनके खिलाफ दिए गए भाषण में इस्तेमाल किया था। दिल्ली उच्च न्यायालय ने भारत निर्वाचन आयोग को आठ सप्ताह के भीतर मामले पर निर्णय लेने का निर्देश दिया। दुबई में 19 दिसंबर को समाप्त हुई आईपीएल 2024 की नीलामी में आरसीबी आरसीबी ने अल्जारी जोसेफ को 11.50 करोड़ रुपए में यश दयाल को 5 करोड़ रुपए में टॉम करन को 1.5 करोड़ रुपए में लॉकी फर्ग्यूसन को 2 करोड़ रुपए में स्वप्निल सिंह को 20 लाख रुपए में और 20 लाख रुपए में सौरभ चौहान जैसे खिलाड़ियों को खरीदा है। साउथ अफ्रीका ने दूसरे वनडे मैच में भारत को आठ विकेट से हराकर तीन मैचों की सीरीज में एक से एक से बराबरी कर ली है। भारत ने पहला वनडे आठ विकेट से जीता था। दोनों टीमों के बीच तीसरा और आखिरी वनडे गुरुवार को पार्ल में खेला जाएगा। इस निर्णायक मुकाबले में भारत और अफ्रीका दोनों अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन चुन सकती हैं। राहुल द्रविड़ के बेटे समित ने कूच बिहार ट्रॉफी में जम्मू कश्मीर के खिलाफ कर्नाटक के लिए अट्ठानवे रन की उम्दा पारी खेली। समित द्रविड़ की पारी आकर्षक स्ट्रोक्स से भरी रही। कर्नाटक ने एक तरफा मैच में जम्मू कश्मीर को एक पारी और 130 रन के अंतर से मात दी। हेड कोच राहुल द्रविड़ दो मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए दक्षिण अफ्रीका में भारतीय टीम से जुड़ेंगे। सालार को लेकर खबर आई कि फिल्म के मेकर्स ने पीवीआर आइनॉक्स और मिराज सिनेमाज के किसी भी थिएटर में सालार को रिलीज न करने का फैसला लिया है, जिसके बाद से फिल्म के मेकर्स और भारत के सबसे बड़ी दो नेशनल चेन के बीच अनबन की जानकारी चर्चा में बनी हुई है। पूरे मामले पर अब नेशनल चेन ने चुप्पी तोड़ी है। संसद सुरक्षा चूक पर हंगामे के बाद अब तक 141 सांसदों को निलंबित किया गया है। इन निलंबित सांसदों में लोकसभा से पचानवे और राज्यसभा से छियालीस सांसद शामिल हैं। सभी सांसदों के निलंबन के बाद लोकसभा सचिवालय ने निलंबित सदस्यों के लिए प्रतिबंधों की रूपरेखा तैयार करते हुए एक सर्कुलर जारी किया। विपक्षी सांसद मंगलवार को निलंबन के बाद केंद्र के खिलाफ धरने पर बैठे थे। उसी वक्त तृणमूल सांसद कल्याण बनर्जी ने राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री की थी। इस दौरान राहुल गांधी ने उनका वीडियो बनाकर दिखाया था। इस मामले को लेकर भाजपा ने विपक्षी दलों पर जमकर निशाना साधा। अब कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने इस पर खुलकर बातचीत की है। सदन में टीएमसी सांसद कल्याण बनर्जी द्वारा राज्यसभा के सभापति और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की नकल करने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। सत्ता पक्ष लगातार धनखड़ की मिमिक्री को लेकर विपक्ष पर हावी हो रहा है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के वकील विनीत जिंदल ने जगदीप धनखड़ की नकल करने के लिए कल्याण बनर्जी के खिलाफ राज्यसभा और लोकसभा की नैतिक समितियों में शिकायत दर्ज कराई है। आज एक आधिकारिक बयान के अनुसार भारत और न्यूजीलैंड ने व्यापार बाधाओं को कम करने और आर्थिक संबंधों को मजबूत करने के लिए अधिक निवेशक अनुकूल वातावरण बनाने के उपायों पर चर्चा की। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और उनके न्यूजीलैंड समकक्ष टॉड मैकले ने इन मुद्दों पर चर्चा की। इसके अलावा न्यूजीलैंड ने भारत की सराहना भी की है।
आज हम आपको इस खबर के माध्यम से मार्केट में लॉन्च हुई कई शानदार कारों की जानकारी देने जा रहे हैं। चलिए आपको इसके बारे में और भी विस्तार से बताते हैं। भारतीय बाजार में ये कार कुल चार trims Sigma Delta Delta plus Zeta और अल्फा में आती है। इस कार की कीमत सात दशमलव चार छह लाख रुपए से तेरह दशमलव एक तीन लाख रुपए के बीच है। गलत खानपान अक्सर कई स्वास्थ्य समस्याओं की वजह बन जाता है। हार्टबर्न इन्हीं समस्याओं में से एक है जो कई लोगों को रात में सोने तक नहीं देता है। इसकी वजह से कई बार रात में सोना तक मुश्किल हो जाता है। ऐसे में आज इस आर्टिकल में हम आपको बताएँगे हार्टबर्न की वजहों। पाकिस्तान की टीम ने अगले साल 12 जनवरी से न्यूजीलैंड के खिलाफ शुरू होने वाली पाँच मैचों की टी सीरीज के लिए अपनी सत्रह सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है। मोहम्मद हारिस और स्पिनर ऑलराउंडर को टीम में जगह नहीं दी गई है। शादाब इन दिनों अपने रिहैब से गुजर रहे हैं। शादाब को फिट होने के लिए अभी दो हफ्ते और लग सकते हैं। साउथ अफ्रीका ने दूसरे वनडे मैच में भारत को आठ विकेट से हराकर तीन मैचों की सीरीज में एक से एक से बराबरी कर ली है। भारत ने पहला वनडे आठ विकेट से जीता था। दोनों टीमों के बीच तीसरा और आखिरी वनडे गुरुवार को पार्ल में खेला जाएगा। इस निर्णायक मुकाबले में भारत और अफ्रीका दोनों अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन चुन सकती हैं। इंग्लैंड की महिला टीम को तीन सौ सैंतालीस रन से धूल चटाने के बाद अब भारतीय महिला टीम 21 दिसंबर से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक टेस्ट मैच खेलने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। ऑस्ट्रेलियाई महिला टीम ने उन्नीस सौ चौरासी में भारत की धरती पर चार मैचों की एक सीरीज खेली है। सीरीज के सभी मैच ड्रॉ रहे थे। ऑस्ट्रेलिया की ओर से एलिसा हीली टीम की कप्तान होंगी। पंजाब किंग्स ने मंगलवार को दुबई के कोका कोला एरिना में संपन्न आईपीएल 2024 नीलामी में गलती से एक गलत अनकैप्ड खिलाड़ी को खरीद लिया। इसके बाद पंजाब ने फैसला बदलने की गुजारिश की, लेकिन नीलामीकर्ता मल्लिका सागर ने इसे नहीं माना और अपने फैसले पर अडिग रहीं। छत्तीसगढ़ के खिलाड़ी शशांक सिंह पंजाब किंग्स की इस गलती का शिकार बने। 19 यानी मंगलवार को दुबई में आईपीएल 2024 के मिनी ऑक्शन का आयोजन किया गया। इंग्लैंड के एक खिलाड़ी फिल सॉल्ट, जिन्हें लेकर हर तरफ चर्चा हो रही है। दरअसल आईपीएल 2024 के लिए हुए ऑक्शन में सॉल्ट अपने लिए खरीदार ढूँढने में सफल नहीं रहे। सॉल्ट ने कहा कि उन्हें उम्मीद थी कि फ्रेंचाइजी मुझे खरीदने में दिलचस्प होंगी। प्रभास स्टार फिल्म सालार की रिलीज में महज कुछ ही दिन का वक्त रह गया है। इस फिल्म को लेकर फैंस की एक्साइटमेंट काफी बढ़ी हुई है। इस बीच सालार के डायरेक्टर प्रशांत नील ने फिल्म को मिले इस सर्टिफिकेट लेकर निराशा जताई है और बताया है कि सेंसर बोर्ड के इस फैसले ने इस तरह से उन्हें हैरान कर दिया है। एनिमल की सबसे ज्यादा आलोचना फिल्म को मिसोजिनिस्ट बताकर की जा रही है। वहीं अब डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा अपनी फिल्म के बचाव में उतर आए हैं। डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने इस पर रिएक्ट किया और अपनी फिल्मों को महिला विरोधी बताने वालों को जोकर कहा। उन्होंने ये भी कहा कि न एनिमल मिसोजिनिस्ट है और न ही कबीर सिंह। मुनव्वर फारूकी की कैप्टेंसी खत्म होने के बाद अब हाल ही में सलमान खान के शो में नए कैप्टन के लिए टास्क खेला गया। इस टास्क में घर वालों को दो टीमों में बांटा गया, जहाँ बिग बॉस सत्रह का ये कंटेस्टेंट विक्की जैन से भी बड़ा मास्टरमाइंड निकला। रिपोर्ट्स के मुताबिक अपना शातिर दिमाग चलाकर ये कॉन्टेस्टेंट बिग बॉस का नया कैप्टन बन चुका है। बॉलीवुड के दबंग सलमान खान का एक लुक ही उनके मूड को बताने के लिए काफी होता है।
ऐसा ही कुछ हाल ही में देखने को मिला जहां सोहेल खान की बर्थडे पार्टी से निकलते हुए सलमान खान पैपराजी पर उखड़े उखड़े नजर आए। उनके वीडियो को देखने के बाद सोशल मीडिया पर फैंस प्रतिक्रिया जाहिर कर रहे हैं।